रेखाओं का खेल है मुकद्दर, रेखाओं से।
होठों पे जान चली आएगी, नैनों में नींद नहीं आएगी, रहना नहीं।
ये तेरी जवानी का जोर के तेरी पायल थी कमजोर।
हम आज बात कर रहे हैं एक ऐसे कलाकार के बारे में जिसने Bollywood में तकरीबन 100 फिल्मों में काम किया। वे हीरो के तौर पर भी दर्शकों को दिखाई दिए और फिर supporting roles में भी। उनके किरदारों के लिए दर्शकों ने उन्हें पसंद भी किया
तुम्हारा प्यार चाहिए मुझे जीने।
और उन्हें Bollywood में एक पहचान भी मिली। पर ये वो बदनसीब अभिनेता रहे कि धीरे-धीरे इन्हें फिल्म इंडस्ट्री ने पूरी तरह से बाहर निकाल फेंका। इनकी कहानी काफी दर्दनाक है। काफी समय तक ये कहाँ चले गए किसी को नहीं पता था और फिर एक दिन अभिनेता Rishi Kapoor ने इन्हें अमेरिका के पागलखाने में देखा। ये बेहद ही चौंकाने वाली बात थी। ऐसा क्या हुआ कि इन्हें पागलखाने भेज दिया गया था?
ये कैसे बताए कि वो तन्हा।
हालांकि आज तो ये कहना भी मुश्किल है कि Raj Kiran जिंदा हैं या इस दुनिया को छोड़कर जा चुके हैं, लेकिन इस वीडियो में हम इनके बारे में जानने की पूरी कोशिश करेंगे। जानेंगे इनके बारे में और भी बहुत सी बातें। आप बस बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त ज्योति और आप देख रहे हैं Bollywood Classic Era.
सीन है ये हमारे जैसा शरीर है ये।
आज हम बात कर रहे हैं 70 और 80 के दशक के एक ऐसे सितारे के बारे में जो बेहद ही आकर्षक थे। यहाँ तक कि उस समय ये बहुत सी लड़कियों के क्रश हुआ करते थे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अभिनेता Raj Kiran के बारे में। Raj Kiran एक Sindhi परिवार से ताल्लुक रखते थे। इनका जन्म 19 जून उन्नीस सौ उनचास को मुंबई में ही हुआ था। जब वे 26 साल के हुए तो उन्हें Bollywood में पहला ब्रेक मिला और वो अभिनेता बने अदाकारा Sarika के। फिल्म का नाम था Kaagaz Ki Nao और ये ब्रेक इन्हें दिया था डायरेक्टर B. R. इशारा ने। शुरुआत में Raj Kiran को रोमांटिक रोल्स ही मिला करते थे और इसका कारण था उनकी चार्मिंग पर्सनालिटी। 1980 में रिलीज फिल्म Karz उनकी एक सफल फिल्म रही, लेकिन इस फिल्म में एक खास किरदार निभाने के बावजूद इसके मुख्य हीरो माने गए Rishi Kapoor.
वफा यार ने अपने महबूब से।
और इसके बाद तो अक्सर Raj Kiran नेगेटिव और सपोर्टिंग किरदारों तक ही सीमित रह गए।
यही दुनिया है तो फिर ऐसी ये दुनिया।
इस तरह उन्हें साइड रोल्स या छोटे मोटे किरदारों पर ही निर्भर रहना पड़ता। इन्हीं सब के बीच उनकी फिल्म अर्थ रिलीज हुई, जिसमें उनके किरदार को काफी पसंद किया गया, जहां वे एक ऐसी दुखी औरत को सहारा देते हुए नजर आए जिसे उसके पति ने दूसरी औरत के लिए धोखा दिया था।
दबा दबा सा सही दिल में प्यार है
पर हालात ये थे कि Raj Kiran एक ही तरह के किरदारों के लिए टाइपकास्ट हो चुके थे और इस वजह से उन्हें मिलने वाले किरदारों की संख्या भी सीमित हो चुकी थी। Raj Kiran कभी भी प्रमुख अभिनेता की तरह उभर नहीं पाए, जबकि उनकी शुरुआत काफी अच्छी हुई थी।
तेरे बिन लैला कैसे जिएगा ये छैला।
Bollywood का चलन है कि वो हिट हुए कलाकारों को जहां खुली बाहों से स्वीकार करता है, वहीं ढलते हुए कलाकार Bollywood की आंखों से एक पल में अदृश्य हो जाते हैं। लेकिन Raj Kiran शायद उससे भी एक कदम ज्यादा बदनसीब रहे। काम कम होता चला गया और पैसों की किल्लत शुरू हो गई। ऐसे में उनकी पत्नी उन्हें छोड़कर अपनी बेटी के साथ अलग रहने लगी। पहले काम न मिलना, फिर परिवार का साथ छूट जाना, ये दोनों ही कारण बने Raj Kiran को डिप्रेशन की तरफ ले जाने के। डिप्रेशन भी ऐसा कि जब उन्हें दिलीप कुमार साहब की फिल्म कलिंगा में काम करने का अवसर मिला तो उन्होंने अपने मानसिक कारणों की वजह से ये फिल्म बीच में ही छोड़ दी और इसके साथ Bollywood से उनका नाता पूरी तरह से टूट गया। ये वो वक्त था जब Raj Kiran अपनी परेशानियों में पूरी तरह गिर चुके थे और ऐसे में वो अपने भाई के पास न्यूयॉर्क चले गए। उनके भाई बड़े बिजनेसमैन थे, लेकिन एक बेरोजगार इंसान को कोई भी ज्यादा समय तक बर्दाश्त नहीं कर सकता। Raj Kiran एक बार फिर से वहां काम की तलाश में जुट गए, लेकिन वहां उनके लिए काम करने के कुछ खास मौके नहीं थे और थककर वे न्यूयॉर्क में टैक्सी चलाने लगे। जाहिर था कि अपनी परेशानियों से घिरे Raj Kiran कोई ना कोई रास्ता पाने के लिए छटपटा रहे थे और ऐसी ही एक कोशिश उन्हें फिर से मुंबई ले आई, जहां उनका मकसद था कि वो सत्य साईं बाबा के दर्शन कर सकें और शायद उनकी जिंदगी में कोई चमत्कार हो जाए। लेकिन वक्त बेरहम निकला। वे बाबा से मिल नहीं पा रहे थे और उनसे मिलने की जद्दोजहद में Raj Kiran भीड़ में थोड़े हिंसक हो गए। इस मारपिटाई की वजह से मुंबई पुलिस ने उन्हें जेल में बंद कर दिया और वहीं से उन्हें मुंबई के भाईखला स्थित मेंटल असाइलम में भेज दिया गया।
फिल्मों में काम करने वाले खूबसूरत शख्सियत के मालिक अब एक पागल खाने में बंद थे। डायरेक्टर महेश भट्ट की माने तो उस समय Bollywood में Raj Kiran के साथ काम करने वाले अभिनेता उन्हें वहां मिलने भी गए। खैर, कुछ समय बाद वो उस असाइलम से बाहर भी आए और उन्होंने काम की तलाश भी की, लेकिन उनकी छवि पूरी तरह खराब हो चुकी थी और उन्हें काम देने के लिए कोई भी राजी नहीं था। न परिवार साथ था और न ही काम था। इसी वजह से Raj Kiran फिर से अपने भाई के पास न्यूयॉर्क चले गए, लेकिन उसके बाद सालों तक उनके बारे में कोई खबर सुनने को नहीं मिली। हालांकि उनके फिल्म फ्रेटर्निटी के कुछ दोस्त उन्हें ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। इन दोस्तों में शामिल थे दीप्ति नवल और Rishi Kapoor. दीप्ति नवल ने उनके साथ फिल्म हिप हिप हुर्रे में काम किया था और Rishi Kapoor और Raj Kiran की फिल्म Karz एक बिग हिट थी। दीप्ति नवल ने उनके लिए एक सोशल साइट पर पोस्ट डाला था, जिसमें उन्होंने लिखा था कि मैं फिल्मी दुनिया का हिस्सा रहे अपने एक दोस्त को ढूंढ रही हूँ, जिसका नाम Raj Kiran है। हमारे पास उनकी कोई खोज खबर नहीं है। आखिरी बार उन्हें न्यूयॉर्क सिटी में कैब चलाते हुए देखा गया था। अगर किसी को भी इस मामले में कोई खबर मिले तो हमें ज़रूर बताएं। इधर Rishi Kapoor ने Raj Kiran के बड़े भाई से न्यूयॉर्क में उनके बारे में जानकारी लेने के लिए मुलाकात की थी। ये 2011 की बात है। वहां Rishi Kapoor को बताया गया कि Raj Kiran अटलांटा सिटी के मेंटल हॉस्पिटल में हैं। Rishi Kapoor ने अपने एक इंटरव्यू के दौरान Raj Kiran की पत्नी के लिए नाराजगी जाहिर करते हुए ये तक कहा कि Raj Kiran के जरूरत के समय पर उनकी पत्नी ने उन्हें छोड़ दिया और इस वजह से Raj Kiran डिप्रेशन में आकर पागल खाने तक जाने की स्थिति में पहुंच गए। लेकिन Raj Kiran की बीवी ने Rishi Kapoor के इस दावे को मानने से साफ इनकार किया और कहा कि मैं खुद अपने पति को पिछले 10 सालों से ढूंढ रही हूँ। यहाँ मैं यही बोलना चाहूंगी कि ऐसे क्या हालात बन गए थे कि उनकी बीवी को अपने पति को ढूंढने की नौबत आ गई थी। जाहिर था कि उन्हें अपने पति के बुरे वक्त में साथ देने की अपेक्षा उन्हें छोड़ देना ज्यादा आसान दिखाई दिया। बीवी के साथ-साथ Raj Kiran के भाई ने भी उनकी तरफ कुछ विशेष ध्यान नहीं दिया था और एक समय फिल्मी पर्दे पर चमकने वाला ये खूबसूरत सितारा अकेलेपन में एक पागल खाने में बंद था। हालांकि Rishi Kapoor ने उस समय ये भी कहा था कि वे Raj Kiran को वापस भारत लाएंगे और उनका इलाज करवाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी होता हुआ नजर नहीं आया, क्योंकि इसके बाद दीप्ति नवल और Rishi Kapoor ने इस विषय में कोई बात नहीं की।
देखा जाए तो Raj Kiran को उनकी असफलता के बाद अपने परिवार से या Bollywood से किसी का सहारा नहीं मिला, वरना ऐसे एक सितारा धूमिल ना हो जाता। सफलता और असफलता हर एक के जीवन में कभी ना कभी जरूर आते हैं और ऐसे समय में परिवार ही वो सहारा होता है जो अपने उस सदस्य का हाथ मजबूती से थाम लेता है और तब असफलता भी अपने निशान छोड़ने में नाकामयाब रहती है। लेकिन Raj Kiran वो बदनसीब रहे जिन्हें किसी का भी साथ नहीं मिला। Raj Kiran की बीवी ने दूसरी शादी करके अपनी जिंदगी को एक नया रुख दे दिया। हालांकि Raj Kiran की बेटी हर साल अपने पिता के बर्थडे पर उन्हें विश करते हुए उनके लिए अपना प्यार जाहिर करती है। संभवतः वो आज भी अपने पिता से मिलने की उम्मीद रखती होगी। इसमें कोई शक नहीं कि कोई भी रिश्ता टूट जाए, पर बेटी का अपने पिता के लिए ये प्यार बहुत ही स्वाभाविक है। सच तो ये है कि 2011 के बाद Rishi Kapoor द्वारा दी हुई खबर के सिवा कभी भी उनके बारे में कोई खबर उनके परिवार की तरफ से नहीं दी गई। ये कहना गलत ना होगा कि Raj Kiran आज जिंदा भी हैं या नहीं, वो हम में से कोई भी नहीं जानता।
अलविदा कह दे पर साथ रहोगे तुम।
तो दोस्तों, आज की ये कहानी आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक करके आप हमारा प्रोत्साहन बढ़ा सकते हैं। साथ ही कमेंट बॉक्स में इससे जुड़ी हुई कोई भी जानकारी आप हमसे शेयर कर सकते हैं। अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। आप सुन रहे थे अपनी होस्ट और दोस्त ज्योति को। अब आपसे आज के लिए इजाज़त लेना चाहूँगी और फिर मिलेंगे एक दूसरे सितारे के जीवन की कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार।